तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन का लुक, जो कि अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो, जिसको देख के आपको पता लग रहा है कि मैं मोबाइल पे खेल रहा हूँ, तो इसका आप लोग लुक बिल्कुल जावा एडिशन की तरह कैसे बना सकते हो, या फिर बिल्कुल पीसी की तरह। जैसे आप पीसी में खेलोगे तो ना तो ये बटन्स दिखेंगे और you know पूरा लुक जो है पॉकेट एडिशन से वो चेंज हो जाता है। तो हाँ, तो वीडियो को पूरी देखते रहना और सारे स्टेप्स को फॉलो करते रहना। तो जो भी स्टेप्स है वो मैं अलग से कुछ भी ऐसा डाउनलोड करके नहीं बताने वाला। हाँ, एक स्टेप है जिसमें आपको कुछ डाउनलोड करना पड़ेगा, लेकिन सारी जो सेटिंग्स है वो आपके सेटिंग्स में ही है, जो माइनक्राफ्ट की सेटिंग्स होती है उसी के अंदर है सब कुछ। तो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आप
आप लोग ये देखो कि इसमें क्या क्या चेंज होने वाला है। तो आप ये देखो, जैसे ही आप कहीं पे भी टच करते हो कोई भी ब्लॉक को तोड़ने के लिए, तो आप ये देख सकते हो बड़ा सा सर्कल आता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अजीब लगता है। और अगर आप वीडियो वगैरह बनाते हो यूट्यूब के लिए और पोस्ट करते हो तो you know ये बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग लगता है दूसरे बंदों को। और आप लोग अगर देखते होगे, अगर कोई बंदा पीसी में खेल रहा है तो, तो उसका वो प्लस जैसा दिखता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अब देखो गाइज मैं आपको सारी सेटिंग्स बताता रहता हूँ और आप सेम टू सेम सेटिंग्स अपनी जैसी कर देना। तो गाइज सबसे पहले आपको जाना है टच वाले ऑप्शन में। ये जो आपका टच वाला ऑप्शन दिख रहा है, आप लोग इसमें जाओ और इसमें जाते ही आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है स्प्लिट कंट्रोल्स, आप लोग इसे इनेबल कर दो। अब स्प्लिट कंट्रोल्स इनेबल करने से होगा क्या, सबसे जो मेन सेटिंग्स है वो आपकी चेंज हो जाएगी, जो कि है क्रॉस हेयर। अब आप देख सकते हो ये बिल्कुल पीसी वाला लुक दे रहा है क्रॉस हेयर, और इससे पहले क्या था कि वो बड़ा सा सर्कल दिख रहा था, अब ये सही में पीसी वाला पूरा लुक दे देता है आपको। बट अभी तो और भी चीज़ें करनी है। देन आपको जाना है वीडियो वाले सेक्शन में, यहाँ पे सारी की सारी मेन सेटिंग्स होने वाली हैं। वीडियो वाले सेक्शन में जाओ, उसके बाद आपका जो यहाँ पे पेपर डॉल रहता है, आप इसे चाहो तो हाइड कर सकते हो। वैसे मैंने ज़्यादातर लोग को देखा है अगर वो पीसी में खेल रहे हो तो अपने वो पेपर डॉल को हाइड नहीं करते, तो इसे आप ऑफ कर दो। देन आपको नीचे जाना है, उसके बाद जैसे ही आप लोग हाइड पेपर डॉल को ऑफ ही रखते हो, आई मीन टू से उसे इनेबल मत करना क्योंकि ऑब्वियसली वो हाइड हो जाएगा। फिर आप जैसे नीचे जाओगे आपको यहाँ पे दिख रहा है आउटलाइन सिलेक्शन, आप लोग इसे इनेबल कर दो। अब आप पूछोगे आउटलाइन सिलेक्शन है क्या, तो देखो गाइस अगर आप मोबाइल में खेलते हो तो मतलब कोई भी ऐसे आउटलाइन नहीं दिखती, मतलब वो एकदम ना हाईलाइट हो जाता है। हाईलाइट टू से एक बार मैं आपको दिखाता हूँ।
तो देखो अगर आपने आउटलाइन सिलेक्शन ऑन नहीं किया तो ये देखो एकदम हाईलाइट हो जाता है, बट ये चीज़ पीसी में नहीं होती। तो जैसे आप आउटलाइन सिलेक्शन ऑन करते हो ना, तो किसी भी ब्लॉक पे क्लिक करके देखो, आप ये जो ब्लैक ब्लैक सा दिख रहे हो पूरे ब्लॉक के साइड, ये होता है आउटलाइन सिलेक्शन, और ये पूरा आपको लगता है कि आप लोग पीसी में खेल रहे हो। आउटलाइन सिलेक्शन इनेबल करने के बाद आपको नीचे जाना है और एक जो सबसे main I mean to से इसमें ना तीन मेन चीज़ें जो आपको करनी है। तो पहली तो मैंने आपको स्प्लिट कंट्रोल्स के बारे में बताया, सेकंड चीज़ है यूआई प्रोफाइल। अब ये यूआई प्रोफाइल है क्या मैं बताता हूँ। ये भी आप देख सकते हो यूआई प्रोफाइल पॉकेट पे है। इस पर जब आप क्लिक करोगे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पॉकेट एंड क्लासिक। आप लोग इसे क्लासिक पे कर दो और जैसे आप क्लासिक पे क्लिक करोगे तो देखो गाइस आपके जो हर्ट्स हैं और जो ये फूड बार है एंड एक्सेट्रा, जो भी चीज़ें जो आपको दोनों राइट ऊपर जो कॉर्नर्स में दिख रही थी, लेफ्ट राइट कॉर्नर्स में, तो अब वो नीचे आ चुकी हैं। जो तो गाइस अब जो है सारी चीज़ें ऑलमोस्ट हो चुकी हैं, ज़्यादा कुछ करना नहीं था वैसे, हर चीज़ हो चुकी है। अब सबसे जो मेन चीज़ है आपको क्या करनी है इसके अंदर, तो आप लोग देखो जो है buttons, moving buttons and jumping buttons, आप लोग इससे कैसे हाइड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको सेटिंग्स में कुछ नहीं मिलने वाला, और हाँ इस वीडियो में भी मैं आपको कुछ नहीं बताने वाला। आप लोग पूछोगे क्यों, because मेरे चैनल पे विज़िट करो, आपको एक वीडियो इससे रिलेटेड मिल जाएगी। या तो आई बटन राइट साइड में देखो, वहाँ पे आई बटन पे आपको लिंक आएगा, उस पर क्लिक करके वो वीडियो देखो, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कहीं से भी जाके वो वीडियो देखो। तो जब आप सब कुछ कर लेते हो तब मैं बताता हूँ आपको आपका ये पूरा लगता कैसे है। आपको सारी सेटिंग्स इनेबल कर देनी है, देन आपको मेरी पिछली वीडियो देखनी है, उसके बाद आपको ये बटन्स कैसे हाइड करने हैं मैंने पूरा उसमें बता दिया कि आप लोग कैसे बटन्स हाइड कर सकते हो, आपको वो भी पता लग जाएगा। देन आपको मैं बताता हूँ ओवरऑल लुक। तो गाइज़ अब आप लोग देख सकते हो जो पूरा जो मेरा प्रोफाइल था पॉकेट एडिशन वाला, वो चेंज होके बन चुका है जावा एडिशन की तरह, या फिर आप लोग अगर पीसी में खेल रहे हो तो उसकी तरह। अब आप देख सकते हो कोई बटन्स नहीं है। और अगर यार अगर कोई बंदा चैनल पे नया होगा ना, आई मीन टू से अगर उसे पता नहीं होगा कि आप लोग फ़ोन में खेलते हो, तो उसे हंड्रेड परसेंट लगेगा आप लोग पीसी में खेल रहे हो, क्योंकि you know पता ही नहीं चलेगा जब तक आप उसे बताते नहीं हो। और ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ आपका ये चीज़ चेंज हुआ है कि आपका सिर्फ वीडियो प्रेफरेंस चेंज हुआ है जिससे आपको बटन वटन हाइड हो चुके हैं। बट अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो अपनी इन्वेंट्री पे, तो देखो ये फ्लोटिंग विंडो की तरह आता है, जो कि पूरा का पूरा पीसी वाला लुक है। अगर आप चेस्ट रखते हो और अगर आप चेस्ट ओपन करोगे तो ये जो पॉपअप होके आता है ना, जो एकदम छोटी सी विंडो में आता है, ये सिर्फ पीसी में आता है। अगर आप यूआई प्रोफाइल जो मैंने बताया था, अगर आप उसको पॉकेट पे रखते हैं तो ऐसा नहीं आता। तो देखो आउटलाइन सिलेक्शन भी है, कितना सही लग रहा है, आप खुद देखो। सो है गाइस, आज की वीडियो के लिए इतना ही था बस। होपफुली मैंने आपको सारी ट्रिक्स बता दी होंगी। सो यार ज़्यादा कुछ करना नहीं था, और बाकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।